नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल Piyush Gupta में। बहुत दिनों बाद मुलाकात हो रही है आप लोगों से। आ, बीच में कंटिन्यूस वीडियोस नहीं आ पा रही थी, लेकिन अब क्योंकि बैंकिंग प्रिपरेशन का जो सीजन है वो स्टार्ट हो चुका है, तो अब वीडियोस कंटिन्यूसली आएगी। तो जो लोग भी इस चैनल में पहली बार जुड़ रहे हैं उनको मैं बताना चाहूँगा, मेरा नाम पीयूष कुमार गुप्ता है और मैं as a probationary officer SBI में वर्क कर रहा हूँ और मैंने SBI PO, IBPS PO और आरआरबी पीओ तीनों एग्जाम को क्वालिफाई किया है। और इस चैनल पे आपको हर तरीके की गाइडेंस और जो न्यूज़ होती है बैंकिंग रिलेटेड वो आपको मिलते रहेगी। तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक कीजिए इस वीडियो को। तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जो एक बहुत बड़ा रिक्रूटमेंट की जो न्यूज़ आई है एसबीआई के तरफ से कि एसबीआई इस फाइनेंशियल ईयर में 15,000 रिक्रूटमेंट करेगी। अब बहुत डाउट हुआ है आप लोगों के बीच में कि कैसे रिक्रूटमेंट होगा और ये भी न्यूज़ आ रही है कि इंजीनियर्स बहुत सारे होंगे, तो ये सारे चीज़ें की कंफ्यूजन मैं इस वीडियो में आप सभी की दूर कर दूंगा। तो देखो, इस वीडियो में मैं बताना चाहूंगा एसबीआई की तरफ से एक बहुत बड़ा न्यूज़ आ रहा है कि 15,000 एम्प्लॉइज को वो हायर करेगी। तो देखो, इसमें जो भी डाउट है मैं आपको क्लियर करता हूँ इस न्यूज़ से रिलेटेड। पहला डाउट लोगों का है कि क्या सर ये खाली प्रोबेशनरी ऑफिसर इतने सारे अपॉइंट होंगे या क्लेरिकल मिला के? तो देखो, ये जो 15,000 है इसमें क्लेरिकल, प्रोबेशनरी ऑफिसर और एसबीआई की जो अलग-अलग सब्सिडरी कंपनीज है जैसे SBI card, SBI general insurance, SBI life insurance, सबको मिलाकर 15,000 एम्प्लॉइज को हायर करेगी। लेकिन ऐसा बोला जा रहा है कि अराउंड 8,000 टू 10,000 प्रोबेशनरी ऑफिसर्स को इस बार हायर करने वाली है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, जो कि एक बहुत बड़ा न्यूज है क्योंकि अभी तक के हिस्ट्री में इतना रिक्रूटमेंट एक ही साल में नहीं हुआ है एसबीआई के द्वारा। तो ये देखने वाली बात होगी कि क्या सच में जब नोटिफिकेशन आएगा, हम लोग कुछ दिनों में देखेंगे, लेकिन हर ईयर अराउंड 2000 टू 2500 एम्प्लॉइज को हायर करती है एसबीआई। बट ये तो श्योर है कि इस बार डबल ट्रिपल से ज्यादा ही हायर करेगी क्योंकि जो एक्सपेंशन है एसबीआई की वो रैपिड एक्सपेंशन करने वाली है इस फिस्कल ईयर में। तो इस फिस्कल ईयर में बहुत अच्छा एक्सपेंशन होने वाला है। तो आप सभी के लिए जो लोग भी प्रिपरेशन कर रहे हो, बहुत अच्छा मौका है, फिर से सुन लो, ऐसा मौका बार बार नहीं आएगा। इस बार बहुत अच्छे से प्रिपरेशन करो और प्लीज नोटिफिकेशन का वेट मत करना। बहुत लोग नोटिफिकेशन का वेट करके अपना टाइम वेस्ट करते हो और जब एग्जाम पास आ जाता है तो क्वालिफाई नहीं कर पाते। तो देखो, पहला डाउट तो जो तुम्हारा था कि क्या सर खाली प्रोबेशनरी ऑफिसर्स है, नहीं, इसमें सब इंक्लूडेड है। दूसरा डाउट जो आ रहा है कि बोला जा रहा है कि मैक्सिमम जो होंगे 85% उसमें से इंजीनियर्स को हायर करेंगे, ऐसा ट्रुथ नहीं है। ये कहीं से ऑफिशियली नहीं आया है कि आपको बोला जा रहा है कि हम लोग सिर्फ और सिर्फ इंजीनियर को हायर करेंगे, ऐसा कहीं नहीं लिखा है। और आपके नोटिफिकेशन में भी चा-, चाहे वो क्लेरिकल हो चाहे प्रोबेशनरी ऑफिसर हो, ऐसा कहीं भी लिखा हुआ मेंशन नहीं आएगा। ये मैं आपको गारंटी के साथ बोल रहा हूं कि सिर्फ और सिर्फ इंजीनियर हायर करेंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। बिल्कुल फेयर चांस दिया जाएगा, चाहे आप एक साइंस बैकग्राउंड के स्टूडेंट हो, चाहे कॉमर्स हो, चाहे आपका आर्ट्स बैकग्राउंड हो, सबको इक्वल चांसेस मिलने वाले हैं। हर साल की तरह हर साल भी सबको इक्वल चांस मिलता है। आपके कैलिबर, आपके टैलेंट, आपके पर्सनालिटी जो आप इंटरव्यू में कैरी ऑन करते हो, उन सब पे ही मार्क्स मिलके आपका डिसाइड होता है कि आप सेलेक्ट होते हो कि नहीं। और मैं बताना चाहूंगा कि जिनको भी इंटरव्यू की प्रिपरेशन करनी है वो मेरा कोर्स परचेज कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसमें आप कोर्स को परचेज कर सकते हो। इंटरव्यू के लिए फुल गाइडेंस है वो, और बहुत जिन्होंने भी मेरा कोर्स को परचेज किया ऑलमोस्ट सभी लोगों का सिलेक्शन हो गया, जिसका मैंने इंटरव्यू डाला भी अपने चैनल में, आप लोग चेकआउट कर सकते हो। तो जिनको भी कोर्स परचेज करना लिंक है, और नीचे मेरा टेलीग्राम ग्रुप का भी लिंक है, जहां आप ज्वाइन करके बहुत सारे कैंडिडेट्स जो और लोग भी है जो अपना कॉमन डाउट्स होते हैं वहां पोस्ट करते हैं, तो आपस में आप लोग एक कम्युनिटी में ऐड हो सकते हो। नीचे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया है। तो देखो, मेरा ये आपको कहना है कि ये जो डाउट एक मिथ फैलाया जा रहा है कि 85% इंजीनियर्स होंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, और ये कहीं लिखा भी नहीं है ऑफिशियली, और ऐसा होगा भी नहीं, पॉसिबल है, क्योंकि ये कहीं भी एक डिस्क्रिमिनेशन पैदा नहीं कर सकती है कोई ऑर्गेनाइजेशन। ये आप समझने की कोशिश करो। इसमें बहुत लोग हैम्पर करेंगे अपना स्टडीज इधर उधर चेक करने के लिए। ये एकदम ऑफिशियली मैं बता रहा हूँ कि ऐसा कहीं भी कोई भी ऑर्गेनाइजेशन नहीं लिखेगी कि मैं preference will be given to engineers, ऐसा लाइन आपको नोटिफिकेशन में नहीं मिलेगा। ये मैं आज ही बता रहा हूँ, नोटिफिकेशन आएगा तो भी आप लोग चेक कर लेना और कमेंट कर देना, ठीक है। तो देखो, आप सभी के लिए मेरा यही सजेशन है। अब क्योंकि नोटिफिकेशन में ये दो बातें ही आपको समझनी थी, बेसिकली यही दो बात कि क्या सिर्फ और सिर्फ प्रोबेशनरी ऑफिसर्स, तो बिल्कुल नहीं, इसमें सारे सारे लोग इंक्लूडेड है, ठीक है, पहला। दूसरा पॉइंट मेरा ये है कि जो आप लोग बोल रहे हो इंजीनियर वाली बात, वो बिल्कुल सच नहीं है, उस पर आप बिलीव मत करो। और मेरे अकॉर्डिंग आप सब प्रिपरेशन अच्छे से करो। आप लोगों को जो भी स्ट्रैटेजी वाली वीडियोस चाहिए आप नीचे कमेंट करना, मैं उन सारी स्ट्रैटेजी वीडियोस को बत-, बताऊंगा, उस पर एक वीडियो बनाऊंगा। और आप सभी अच्छे से प्रिपेयर करो। आगे मेरी वीडियोस और भी आएगी स्ट्रैटेजी पे, और आप लोग जिस टॉपिक पे वीडियो मेरी चाहते हो नीचे कमेंट करके बता देना, मैं उस पर आपको एक स्पेशल वीडियो देने की कोशिश करूंगा, ठीक है। तो इस वीडियो में हम लोग ये नोटिफिकेशन के बारे में जो ज-, मुझे पता था और आप लोगों को जो कंफ्यूजन थी वो मैंने दूर किया है, और आगे के वीडियोस में हम लोग और भी चीजें देखते रहेंगे, ठीक है। तो चलो इस वीडियो को हम लोग यहाँ एंड करते हैं और आप सभी अच्छे से प्रिपेयर करो।